हेलो श्रेंट्स स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल पर तो आज देखेंगे क्लाश 10 में प्रश्णा वाली 1.3 1.2 इसके पहले बोचुकिए 1.3 में देखेंगे कोश्चन नमर 1 लिखा हुआ है रूट 5 एक अपरिवेश्चन क्या है पर पहले लिखा हुआ सिद्ध कीजिये कि रूट 5 एक हेह तो हम्हें सिद्ध करना है रूट 5 झा पॉट को पता है इसके पहले बताए मिजा रूप में नहीं लिखी जा सकती है वह अपरिवेशन क्या होती है वे संखया क्या नहीं तो हमस्तितों क्या करते हैं जोिखा है है हम्लेशन का है तो इस प्रकार हो जाएगा माना रूड पांच बराबर ए अपान बी जहां ए और बी पूरां क्या है चलिए लिखते हैं माना हमने कहा था इसका विब्रिद मानेंगे माना रूड पांच एक परिमेशन क्या है परिमेशन क्या है क्लिए रहे हैं तर उसके बाद में लिकिन फिर से माना रूड पांच बराबर ए अपान बी तो इसमें जाएगा बी नौट एकपल जीर एनिकि बी जीरों के बराबर नहीं है तो अब क्या करेंगे ए अपान बी लिखा लिखें जहां ए कामा बी कोई पूडांक हैं क्या हैं पूडांक हैं अब इसमें लिखेंगे जब लिखा है ए और बी कोई पूडांक हैं तो हम लिखेंगे तथा ए और बी में एक के अतरिक्त तथा ए और बी में एक के ए और बी पूडांक में एक के अतरिक्त कोई पूडांक नहीं है कोई पूडांक नहीं है अब यहां तो मेरे में तो हमलिकंगे–ए कोई ए और बी आतरिक्त कोई अन्मिक नहीं है यह जैसे एक हमारे पाद इसमें सिर्फ एगिसमे मिल जाएगा एक किसमे काम मिल जाएगा तो जब ऐसा है तो इसके आगे हम क्या करेंगे आप देखेंगे लिखेंगे रूड़ 5 बराबर A अपान B अब बजात तो आजाएगा रूड़ 5 B बराबर A दोनोर वर्व करने पर जहांसे मुश्ट इंपर्टन कोईशन है एक कोईशन इस अभ्यास से पूछा जाना अनिवार नहीं है तो अब वर्व करेंगे तो आजाएगा पांच रूड़ पांच का अवल स्क्वार बराबर आजाएगा एक ऐसकर तो अब देखो रूड पांच, जब रूड पांच का स्क्वार होता रथा तो रूड पांच को गुड़े में दो बार लिखते हैं, तो रूड पांच रूड पांच की गुड़ा कितनी हो जाती है, पांच, या ऐसे रूड तीन गुड़े, रूड तीन की गुड़ा कितनी हो जा तो यहाँ पर 5B square आ जाएगा बराबर A square तो इस प्रकार से यह हवारा इतना आ गया है अब हमें करना क्या है अब हम देखेंगे इसके आगे लिखेंगे क्या आता 5A square को विवाज़ित करता है आता यह पर लिखेंगे स्वारी पांच लिखेंगे, पांच A स्क्वार को विभाजित करता है, विभाजित यह स्वारी के नमबर A डाल देंगे, विभाजित करता है, इसलिए पांच A को भी विभाजित करेगा, करेगा यह देखेंगे सरकेट नमबर दो अब आगे देखेंगे विवाजित करेगा अब आगे देखेंगे इज़र चुड़ा बढ़ा लेते हैं इसको हाँ अब देखेंगे विवाजित करेगा तो उसके आदा हैगा माना ए बराबर पांच के रखने पाद जहां पर ए है वहां पर क्या रखेंगी पांच तो यहां पर आएगा पांच बी स्क्वाइर संट के नमबर एक से समी करण एक से तो अब क्या जाएगा जहां पर A स्क्वाइर है वहां पर हम क्या रखेंगे पांच के तो आजाएगा पांच B स्क्वाइर बराबर पांच के का क्या हो जाएगा अब भ्यांदो पांच B स्क्वाइर को विभाजित करता है तो पांच A को भी विभाजित करेंगा तो हम यहां पर अब क्या लिखेंगे लिखेंगे आता हाँ पांच B स्क्वाइर को विभाजित करता है इसलिए पांच B को भी विभाजित करेंगा यह लोगो यहां तर अब आगे क्या लिखेंगे पांच यह स्क्वाइर को विभाजित करता तो इस प्रकार यह भी हो क्या इसको बाले समी करण दो और तीन से आप देख लें बिल्कुछ से में कुछ नहें करना है अब लिखेंगे इस प्रकार समी करण दो और तीन से स्वष्ट होता है इस प्रकार समी करण दो और तीन से इस पश्ट होता है आप देठे लें यहां पर 5b को इसका पुड़ाँ 5 ay किसमें है पांच पुड़ाँ इसमें इसका मतला हमारे पास परिमे संख्या है लेकिन इसके पहलें पढ़ा चुके हैं कि रूट 2 रूट 3 यह सभी वाली क्या होती है अब परिमे संख्या होती, तो अब आगे देखेंगे इस प्रकार, रूट दो वात तीन से स्पर्ष्ट होता है, कि A वा B का उभयनिष्ट गुड़नकंड, कि A वा B का उभयनिष्ट, मतलब कामन, उभयनिष्ट गुड़नकंड, पांच है, देखो फिर से, A वा B का उभयनिष क्या पांच है तो अब कहाए जो हमारी कलपना के वब्रीद है जो हमारी से कलपना के वब्रीद है HELP अब इतना ऊंग तो लिखेंगे आता हा या इसे इसे उत्वता होता है कि हमारी धारणा गलत है इससे की स्वस्ट्ट होता है कि हमारी धारणा इससे स्वस्ट्ट होता है कि हमारी धारणा गलत है गलत है, रूड पांच या इससे लिए इससे स्वर्श होता है कि धारणा या हमारी धारणा अब चुर गया है, हमारी धारणा गलत है, रूड पांच परहिसरं क्या है journal है, पर लिंदे है खांदो हुर्णा गहा है रूर पाँच एक परिमे संख्या है संख्या है अता हाँ रूर पाँच एक परिमे संख्या है ये हो गया आप देखो यहाँ पर थोड़ा इपाँ जान देदू कुछ नहीं करना है रूरब पाँच एक परिमे संख्या है रूर में तौर रूर्ण बन देखेऊ आपके बास यहाँ पर त्यारी में परिमे driving में संख्या रूम में सिर्फ वही बदल जाएगा बागी कुछ नहीं करना है तो इस परकार से निकाल लेंगे कुछ नहीं करना माना रूट पांच बार अपांच बी जहां बी ना डिक्कोल क्या हो गया जीरो जहां अ वाब बी कोई पूडांग रहता मान लेंगे पांच बी स्कॉयर और जीरो जाएगा आता करता है इस परकार से दो और ती से स्वष्ष्ष होता है क्या श्रूता है क्योंकि यहां पर स्वुर्षाat नमर् धो मेरे पांट में पांच हमारे पास कामन है है इस के श्रूता है कि हमारी ध्रना गर्ध है रूट पांच एक परिबे सनक्या है आपको करना है परिच्छा में 100% इससे पूछा जाएगा नहीं तो लिखकर के रख लीजिए तो कोश्चन क्या है जैसे कोश्चन नमर 1 अंदे रहा है आपको रूड दो और रूड कोश्चन नमर दूसरा हो गया रूड तीन कोश्चन नमर तीसरा हो गया रूड साथ रूड साथ एक अपरी में संख्या है आपरी में संख्या है सिद्ध करना है सिद्ध कीजिए या फिर हमारे वाट्सन नमर 790-500-2187 पर आपको कोई एगर डौट्स नमर आप मैसेज करके आप डौट्स कुलियर कर सकते हैं तो यह कोश्चन आप नोट करके यह कोश्चन पहले आप करेंगे उसके बाद में यह कोश्चन नमर लगाएंगे अगर यह कोश्चन आप लगाएंगे यह कोश्चन आप मतला आप काफे डौट्स से सेखेंगे वासा थोड़िपो देखेंगे निया बस ठीक है इसने कारम आगे नेकी कोश्चन नमर टू